हेलो दोस्तों, आज की इस रेसिपी में मैं आपके साथ 5 मिनट में बनने वाली एक बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी शेयर करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मेरा नाम है Sangeeta and welcome to my YouTube channel cook with Sangeeta. तो चलिए शुरू करते हैं अपनी इस रेसिपी को। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो pethe ki mithai ली है, 100 ग्राम मैंने यहाँ पे खोया या mava जिसे कहते हैं, और 3 चम्मच मैंने यहाँ dessiciated coconut लिया है, या जिसे गोले का बुरादा भी कहते हैं। अब हमें क्या करना है, पहले हम इस pethe ki mithai को कद्दूकस करेंगे। Pethe ki mithai कद्दूकस होते ही हम इस खोए को भी थोड़ा सा कद्दूकस कर लेंगे। बेसिकली हमें इसे मैश करना होता है। तो देखिए बहुत ही इजी इंग्रेडिएंट है। तो हमारी जो pethe ki mithai और खोआ मैश हो चुका है। अब हम इसमें आधा चम्मच इलायची का पाउडर डालेंगे, जिससे एक बहुत ही अच्छा अरोमा आएगा और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा हो जाएगा। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब देखिए हमने यहाँ पे कोई भी ना मिठाई मतलब चीनी नहीं डाली है, क्योंकि हमें यहाँ पे pethe ki mithai यूज़ करी है जो कि पहले से ही इतनी मीठी होती है। तो देखिए अगर आपको लग रहा है ये थोड़ा स्टिकी हो रहा है तो आप क्या करिए, थोड़ा सा गोले का बुरादा ले लीजिए। तो मैंने यहाँ पे 3 चम्मच लिया था, तो इसमें से 1 चम्मच मैं dessiciated coconut इसमें मिक्स कर रही हूँ। अभी आसानी से बाइंड हो जाएगा। अब हम इसमें छोटे-छोटे लड्डू बना ले हैं, तो आप इक्वल साइज़ के छोटे-छोटे से लड्डू बना लीजिए। तो देखिए ये बहुत ही जल्दी बन जाती है, ये हार्डली 5 मिनट भी नहीं लेती, ये आपके 3 से 4 मिनट में तैयार हो जाती है। तो आपका जब भी मीठा खाने का मन करे तो आप इसे ईजिली बना सकते हो। इस Navratri में mata rani का अगर आपको bhog लगाना है तो आप वो भी आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह से आपके लड्डू बन गए हैं। अब इसे आप क्या करेंगे, ऊपर से dessiciated coconut से इसे कोट कर लेंगे। तो देखिए जो हमारे जो पेठे और mave के जो लड्डू हैं ना वो बन के तैयार हो गए हैं। और सिर्फ और सिर्फ मैंने यहाँ पे 3 इंग्रेडिएंट यूज़ करे हैं। तो इसी तरह से आप बाकी लड्डू भी तैयार कर लीजिए और ऊपर से इसे कोट कर लीजिए। तो देखिए ये आसानी से आप इसे फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हैं। इसकी शेल्फ लाइफ 2 वीक चल जाती है। तो देखिए ये वैसे भी बनते भी बहुत ही ईजी हैं, तो आप इसे क्विकली बना सकते हैं। तो इसे जब आप बनाओगे ना तो आपके घर में इसे सब खाना पसंद करें। So please like, share and subscribe my video and happy Navratri to all of you. Bye bye.